एक सुरक्षित निवेश और रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट चाहते हैं तो आप बिल्कुल सही जगह पर हैं। आज हम आपको इस वीडियो में post office की एक ऐसी स्कीम्स के बारे में बताने जा रहे हैं जिसमें आप एक निश्चित राशि जमा कर देंगे और छोड़ देंगे तो पाँच सालों के बाद आपको एक बड़ा अमाउंट मिलेगा। क्या है post office new schemes 2023 का नया नियम, वर्तमान में कितना ब्याज मिल रहा है, टैक्स बेनिफिट्स व सभी महत्वपूर्ण बिंदु पर बात करेंगे। उससे पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आपको नई स्कीम्स और नए कॉन्सेप्ट की वीडियो की जानकारी हमेशा मिलती रहेगी। post office की स्कीम्स की हाईएस्ट इंटरेस्ट रेट के कारण post office की स्कीम्स काफ़ी प्रचलित है। post office की fd एक बैंक fd की तरह ही होती है। इसके जरिए आप एक साल, दो साल, तीन साल, पाँच साल तक के लिए राशि को फिक्स्ड करके एक अच्छा रिटर्न ले सकते हैं। इसमें जमा राशि सुरक्षित होती है क्योंकि यह एक सरकारी स्कीम होती है। अभी वर्तमान में post office की कौन से स्कीम में सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट आपको मिलेगा, हम दो से तीन स्कीम के बारे में बात करेंगे और कंपेयर भी करेंगे जिससे आपको ज़्यादा बेनिफिट्स मिल सकेगा। post office की फिक्स्ड डिपॉजिट यानी टाइम डिपॉजिट में मिलने वाले वर्तमान इंटरेस्ट की बात करें तो दोस्तों एक साल के लिए 6.9 परसेंट, दो साल और तीन साल के लिए सात परसेंट और पाँच साल के लिए साढ़े सात परसेंट का इंटरेस्ट आपको मिल जाता है। अभी वर्तमान में दो लाख रुपए फिक्स्ड करने पर एक साल की fd में चौदह हज़ार एक सौ इकसठ रुपये का आपको इंटरेस्ट मिलेगा, यानी टोटल आपको दो लाख चौदह हज़ार एक सौ इकसठ रुपये मिलेगा। और दो साल की फिक्स्ड डिपॉजिट में आपको अट्ठाईस हज़ार सात सौ चवालीस रुपये का इंटरेस्ट मिलेगा, यानी टोटल से आपको दो लाख अट्ठाईस हज़ार सात सौ चवालीस रुपये मिलेगा। लेकिन post office की ही mssc scheme से कंपेयर करें तो दोस्तों nsc scheme में भी दो साल की होती है और इस स्कीम में आपको साढ़े सात परसेंट का इंटरेस्ट अभी मिल रहा है। यदि mssc में इन्वेस्ट करेंगे तो दो साल में आपको बत्तीस हज़ार चवालीस रुपये का इंटरेस्ट मिलेगा, यानी टोटल से आपको दो लाख बत्तीस हज़ार चवालीस रुपये मिलेगा। तो कंपेयर करेंगे तो दो साल की टीडी से दो साल की mssc में चार हज़ार रुपये का ज़्यादा बेनिफिट्स आपको मिल जाएगा।
mssc scheme क्या है, इसकी पूरी डिटेल्स की वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, उस वीडियो को देखकर आप जान सकते हैं।
तीन साल की फिक्स डिपॉजिट में यदि आप दो लाख रुपए की fd करते हैं तो दो लाख तैंतालीस हज़ार एक सौ सोलह रुपये का इंटरेस्ट आपको टोटल से मिल जाता है। वहीं पाँच साल की फिक्स डिपॉजिट में यदि आप दो लाख रुपए की fd करते हैं तो इंटरेस्ट आपको सतहत्तर हज़ार एक सौ पैंतीस रुपये मिलेगा। टोटल से आपको दो लाख सतहत्तर हज़ार एक सौ पैंतीस रुपये मिलता है। यदि पाँच साल की fd का कंपेयर हम पाँच साल की post office की ही स्कीम nsc से करें तो दोस्तों nsc में दो लाख रुपए की fd करने पर दो लाख नवासी हज़ार आठ सौ छः रुपये यानी बारह हज़ार रुपये का ज़्यादा इंटरेस्ट आपको पाँच साल की टीडी से मिलता है।
अगर आप post office की स्कीम से एक अच्छा रिटर्न पाना चाहते हैं तो post office की national saving certificate scheme में निवेश कर सकते हैं।
आप कौन सी स्कीम में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, नीचे कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं।
आप जानते हैं post office की स्कीम्स में टैक्स बेनिफिट्स के क्या-क्या नियम हैं। post office की पाँच साल की टाइम डिपॉजिट और post office की national saving certificate scheme में आपको 80C के तहत इनकम टैक्स में छूट मिल जाती है। पाँच साल से नीचे की स्कीम में आपको इनकम टैक्स में छूट नहीं मिलती है। post office की किसी भी स्कीम में यदि आप fd करते हैं तो दोस्तों मैच्योरिटी के बाद भी आपके अमाउंट से कोई भी टैक्स नहीं काटी जाती है।
अब जानते हैं इस स्कीम को आप कैसे ओपन करेंगे और कौन-कौन इसे खोल सकता है। सिंगल अकाउंट यानी एक व्यक्ति के नाम से, जॉइंट अकाउंट में आप दो या तीन व्यक्तियों के नाम के साथ भी आप खोल सकते हैं, या आप चाहें दस साल के बच्चों के साथ मिलकर भी आप इस स्कीम में इन्वेस्ट कर सकते हैं। हम फैसिलिटी की बात करें तो नॉमिनी की सुविधा आपको मिल जाती है, अकाउंट को ट्रांसफ़र करने की भी सुविधा आपको मिलती है। तीसरी फैसिलिटी आपको ऑटो रेनुअल फैसिलिटी मिल जाती है, यानी आप एक साल के लिए fd करते हैं तो दोस्तों ऑटोमेटिक ही आपका वह fd फिर से एक साल के लिए रेनुअल हो जाती है।
post office की स्कीम्स को खोलने के लिए जो डॉक्यूमेंट्स लगते हैं वो हैं आधार कार्ड, पैन कार्ड और फोटो। ये तीनों डॉक्यूमेंट्स देकर आप post office की किसी भी स्कीम में इन्वेस्ट शुरू कर सकते हैं।
डिपॉजिट लिमिट की बात करें तो post office की fd में एक हज़ार रुपये से आप शुरू कर सकते हैं और मैक्सिमम डिपॉजिट की कोई भी लिमिट नहीं है। आप अधिक से अधिक रुपया post office की fd में इन्वेस्ट कर सकते हैं।
तो दोस्तों ये थी post office की कुछ best scheme. आप अपने ज़रूरत के हिसाब से इन्वेस्ट करना शुरू करें। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें और दोस्तों में शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching.